सभी साथियों को जैविन आप सबसे आज एक मैं अपिल करना चाहती हूं वह यह कि आज हम जिस दोर से से गुजर रहे हमारा देश एक ऐसी आपदा से पुरा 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 विश्र ही ऐसी आपदा से हैं जो एक तरह से अपरतेशित शब्द ना भी प्रयोग किया जाए लेकिन अलग तरह कि आपता जरूर है इसलिए घर में रहें घर में बच्चों का ध्यान रखें खुद सेफ रहें दूसरों को भी सेफ रखें जैसे कि आप सब को पता है कि आने वाले 14 अपरेल को बाबा साब भीम्राव अंबेडकर का जनम दिन है और एक अंबेडकराइट होने के नाते क्योंकि बाबा साब की बदोलत आज हम यहां हैं उनकी उनकी ही नक्षे कदम पर चलते हुए ह हालांकि हमारे लिए तो बहुत दुरलब हैं उनके नक्षे कदम पर भी चलना लेकिन मैं आप सब से यह अपील जरूर करना चाहूंगे कि अब की बार समुह में हम बाबा साब अंबेडकर की जनती ना सेलिबरेट करें उनको जानने की कोशिच करें घर में बैठकर उनको ज साथ साज्या करना चाहती हूं और वही है कि मैंने आज के बाद से एक कोशिच करूंगी हर रोज लाइव होने की और बाबा साब भीमरावंबेडकर का जो वोल्यूम है जो मेरे सामने आप देख रहे होंगे आपको दिखाई दे रहा होगा पूरा का पूरा 21 वोल्यूम मेर ने आज तक नहीं दिया बहुत सारी पुस्त के ले जाते हैं दोस्त लेकिन वो रिटन नहीं करते हैं और फिर उसके बाद हम उसको डूंडते ही रह जाते हैं इसी करम में मैं आप सबसे चाहूंगी कि हम बाबसाब भीमरावंबेडकर की जेनती को अब की बार एक अलग तर से चर्चा में लेके हैं और उसी चर्चा की कड़ी में मैंने यह थोड़ा सा डिसाइड करने की कोशिश की है कि बाबसाब भीमरावंबेडकर की जनती को सेलिब्रेट करने की कोशिश करें यह के डॉक्तर बाबसाब भीमरावंबेडकर का जो संपूर उसका खंड नो उसमें जो जो विशेवस्तु हैं उसके कुछ हिंसे को मैं आप सब के साथ पढ़कर सांजा करना चाहती हूं विचलित करती हैं मैं बिल्कुल उन जो नर्स और डॉक्टर्स पे जो हमले किये जा नाम बड़ा रोलप्ले कर रही है एक दोसक्ता आपि बहें के नाम पर हो ब हैसे जमते ही देश को सफ़ रकना चाहती इमकर Alep करें और उसको हम बरदाश करें मैं उसकी निंदा करते हूं मैं चाहते हूं जो जिसका टाइटल ही अस्प्रिश्यता अथ्वा भारत की बहिस्कृत बस्तियों के प्राणी अंग्रेजी में ये 208 पेंच की पंडुली पी दूसरी प्रति हैं जिसका शिर्षक है अंटचेबल और दी चेल्डरन ओफ इंडियाज गेटो अस्प्रिश्यता अथ्वा भारत की बहिस्कृत बस्तियों के प्राणी ये पूरी पंडलुपी स्वैम में एक सवतंत्र पुस्तक स्वरूप है इसके साथ ही एक विसेसुची मिलती है जो चार खंडों में है ये आगे चोदै इंसार रखा जा सके ये संपादक का एक तरह से नोत मैंने अभी आपके सामने पड़ा अस्प्रिश्यता का आखिर श्रोत क्या था उसके उपर हम लोग चर्चा करना चाहते हैं ऐसे लोगों की कमी नहीं है जो अस्प्रिश्यता की डैनियस्थिती से दुखी होकर या चिला कर अपना जी हलका करते फिरते हैं कि हमें अस्प्रिश्यतों के लिए कुछ करना चाहिए लेकिन इस समस्या को जो लोग हल करना चाहते हैं उनमें शशायद ही एक ऐसा व्यक्ति हो जो यह कहता हूं कि हमें स्प्रिश्य हिंदूओं को बदलने के लिए भी कुछ करना बावा सब भीम रावा मेड़कर की जो यह लाइन है उसमें मुझे बहुत इससे बहुत बहुत एक अलग तरह की सोच मिलती है जो मैं जब जब इस लाइन को पढ़ती हूं यह जो धाना की हमें अपने हमें मतला स्प्रिश्य तो अस्प्रिश्य वैक्ति के लिए कुछ करना च जाना है अगर एस्प्रिश्य को सुधार दिया जाए तब एस्प्रिश्यता की भावना मिट जाएगी सवर्णों के बारे में कुछ भी नहीं किया जाना है उनकी भावनाई आचार विचार और आधर्श उच्छ हैं वेपूर्ण हैं उनमें कहीं भी कोई खोट नहीं है यह यह धार्णा यह उचित नहीं है यह धार्णा उचित हो यह अनुचित लेकिन हिंदू इसमें कोई प्रिवर्टर नहीं चाहते उन्हें इस धार्णा का सबसे बड़ा लाब यह मिलता है कि वे इस बात से अश्वस्थ हैं कि वे अस्प्रिश्यों की समस्या के लिए बिलकुल ही उत्रदाई नहीं है यह मनोवृत्ति कितनी स्वभाव अनुरूप है कि यहुदियों की समस्या असल में इसाईयों की समस्या है इस विशे पर लूइस गोल्डिंग की टिपने इस्थिति को और अधिक स्पष्ट करती है यहुदियों की समस्या असलियत में किस तरह समस्या समझता हूं उसको स्पष्ट करने के लिए बहुत ही सीदी सी मसाल देता हूं मेरे ध्यान में मिश्रिच जाती का एक आईरिश शिकारी कुट्टा आ रहा है इसे मैं बहुत दिन से देखता आया हूँ यह मेरे दोस्त जोन स्मिथ का कुट्टा है नाम है पैडी वह इसे बहुत प्यार करते हैं पैडी को सुप्याती का कोई कुट्टा उसके आसपास 20 गजदूर से भी नहीं निकल सकता और कोई देख भी जाता है दिख भी जाता है तो वह इसे भूंक यह बात जोन स्मिथ को बहुत बुरी लगती हैं और वह उसे चुप करने का हर से प्रयतन भी करते हैं यह जिन कुट्टों से नफरत करता है वे बेचारे चुप-चाप रहते हैं और कभी भी पहल नहीं करते हैं मेरा दोस्त हा जाती विशिश होने पर उसके सभाव के कारण है उसमें किसी ने यह नहीं कहा कि यह जो समस्या है वह स्कॉच कारी कुट्टे की समस्या है और जब पैड़ी अपने पास के किसी कुट्टे पर छपटता है तो बचारा टटी पेशा वगरा के लिए जमीन सूंग सांग रहा ह होता है तब उसके कुट्यग को क्या इसलिए मारना पिट न चाहिए कि वह अपने अश्तित्म के लिए पैड़ी को हमला करने के लिए उकसा देते हैं हम देखते हैं कि यहुदी समस्या और अस्प्रिश्यों की समस्या एक जैसी है स्कोट शिकारी कुत्ते के लिए जैसा पैड़ी है यहुदियों के लिए वैसा कोई एशाई है और वैसा ही अस्प्रिश्यों के लिए कोई है यहुदी और इसाई अपनी प्रजाती के एक दूसरे के शत्रू होने के काड़ एक दूसर दूसरी बात यह है कि यहुदियों इसाईयों से अलग अलग रहना चाहते हैं इन दो तथ्यों में से पहले तथ्या अर्थात यहुदियों और इसाईयों में वैरभाव का आहदार यहुदियों को अपनी प्रजाती के प्रति कट्टर भावना है और दूसरा तथ्य एतिहासि प्राचिनकाल में इशाहियों ने लेकिन याउदियों ने इसका सदा परतिरो दिखिया इस समद में दो घटनाएं उलेखनी हैं पहले घटना नेपोलिन के शाषनकाल की है दूसरी घटना तब की है जब पटाविया गनराज्य के स्थापना 1795 में हुई थी इसाईयों के स्परष्टिकान का चाहे जो भी अर्थ समझा जाए इतना तो स्परष्टे कि उन्हें कम से कम इस बात का तो एसास रहा कि उनका यह प्रमानित करना एक दाइत की यहुदियों के प्रति उनका वैवार गैर मानविय नहीं रहा है प्रतु हिंदूओं ने अस्परिश्टा के साथ अपने वैवार के उचित्ते को प्रमानित करने की बात तो कभी सोची भी नहीं हिंदू का दाइत तो बहुत बड़ा है क्योंकि उनके पास कुल वास्त्री का कारण है कि नहीं जिसके अंसार वे अस्परिश्टा को उजी ठेरा सके वे यह नहीं कह सकते कि कोई व्यक्ति समाज में इसलिए अस्परिश्टा है क्योंकि वह कोड़ी है या वह गिनोना लगता है वे यह भी नहीं कह सकते उनके और अस्परिश्टा के बीच में कोई धार्मिक वैर है जिसकी खाई का पाटर नहीं जा सकता वे यह तरक भी नहीं दे सकते कि अस्पृषय स्वयम हिंदों में गुन्ला मिलना नहीं चाहते हैं। लेकिन असपृषय के समंद्ध में ऐसी बात नहीं है। वि अर्थ में अनादी हैं और शेष में विभक्त हैं। लेकिन यह प्रितिक्ता उनका प्रितिक्वास उनकी इच्छा का प्रिणाम नहीं है उनको इसलिए दंडित नहीं किया जाता कि वे गुलना मिलना नहीं चाहते हैं उन्हें इसलिए दंडित किया जाता है कि वे हिंदुओं में खुल मिलकर मिल जाना चाहते हैं दूसरे स्विच्छा से अलग रहने की है अस्प्रिश्यतों की समस्या यह है कि उन्हें अन्वार्य रूप से अलग कर दिया गया है अस्प्रिश्यता एक मजबूरी है पसंद नहीं पर लज्जित होने के बज़ाए हम उसे उचित ठैराने के कोशिश करते हैं उनके समर्त में उनका कहना कि अन्यदेश की तुल्ला में भारत गुलाम प्रता कभी नहीं रही और यह कि एस्प्रिश्यता किसी भी दशा में उतनी बुरी नहीं है जितनी की गुलाम प्रता ऐसे ही तरक स्वर्गया लाला लजपत्राय जिसे महान वैक्ती ने अन हैपी इंडिया नामक पुस्तक में दिया है इस कत्थन का खंडन करने के लिए समय का आपवे करने प्रथा से बुरी हो ही नहीं सकते इस तरक का उतर तो यह है कि यह कहना सरासर जूट बोलना है कि गुलाम प्रथा कभी थी ही नहीं यह तो एक अति प्राचिन प्रथा है इसे हिंदुवों के विदी निर्माता ने मन्यता प्रधान की और उनका अनुकर्ण करने वाले अन्या ने इसे व्यापक पनाया और वहस्ति रूप दिया गुलाम प्रता के विल एक प्राशिन प्रता के रुप में नहीं थी जो केवल धुंदले परतीत से परचलित रही हो बल्कि यह तो एक ऐसी सस्था थी परत के इतियास में 1843 तक परचलित रही और अगर अंग्रेजी सरकारी से उस वर्ष कानून बना कर समाक्त ने कर देती तो हो शायद आज भी परचलित होती अब सबने बावशाफ भीम्रावटकर के संपून वाङिमें को सुना कलम फिर से हाजिर होंगी बावशाफ भीम्रावटकर के संपून मैं में चैसिर्ज करने के लिए हम एक 14 अपराल तक एक सरी मनाना चाहते जिसमें बावसाब भीम्रावंबेकर का जो संपून वांग में हैं जिसको अभी तक उस तरीके से नहीं समझा गया जो समझा जाना चाहिए हमने बावसाब भीम्रावंबेकर को जनतियों के रुप में उनको एक आदर्श के रुप में मनाना तो शुरू किया लेकिन अभी भी जानना बाकी है कम से कम मेरे लिए पहली जानना बाकी है जितना जैसे जैसे बाबा साभ भी और मेड़कर की वोल्ल emerging को पढ़ते हैं तो हमें बहुत सारी ऐसी जानकरिय हैं जो अभी तक हमारे सामने आगे नहीं आ पई हमें मानने से ज़्यादा जानने की जरूरत है इसलिए मेरा सभी साथियों से अनुरुद है कि हम कल फिर इसी समय या किसी भी समय सुबह मौर्निंग में भी कर सकते हैं क्योंकि कल की भी छुटी है ओनलाइन हमारी क्लासेज नहीं होंगी आज कल हमारे विश्व देल है दिली व हापस में इंट्राक्शन में रखें मेरे विद्यारती मेरे लिए उतने ही महता पूने जितने की मेरा मेरी करम स्थाली वही है इसलिए कल हम फिर हाजर होंगे बावसा भीम्रावमेटकर के संपूर्ण वांगे मैं में अगर आप ऐसी कोई योजना लेकर आते हैं या बावस यह सब के साथ जैंती तक और उसके बाद भी हम इसको पर चाचा कर सकते हैं क्योंकि मैं चाहती हूं कि हमारा जो दूर गराज में बैठे बैठे हुए जो लोग हैं वो बाबाबा साब भीम्रावमेटकर के संपूर्ण में को पढ़े जो नहीं पढ़ सकते हैं वो वडियो क के माध्यम से दूर दूर तक जो बैठे हुए लोग है वो कम से कम सुने बावसा भीम्रा वंबेटकर के वोल्यूम को एक बहुत बहुत अच्छे ची जनकरी आपको मिलेगी मुझे लगता है बावसा वंबेटकर की जहनती को सेलिबरेट करने का इससे हो सकता है इससे बढ़ा सबसे पहले हमारी अपने प्रती जिम्मेदारी है जब हम अपने आपको सुरक्षित महसूस करेंगे या दूसरे को हम सुरक्षित महसूस करवाएंगे यही हमारी भारत की हमारे राष्ट्र की खुबसूरती है इस खुबसूरती को बनाए रखिए हमें अपने आगे बढ़